पांच एप्रेल, नौ मिनट, रात नौ बजे और महाशक्ति का जाकरन ये वो वक्त है जो सभी देशवासियों से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने अपील के जरिये मागा है पियम ने इस 9 मिनट में लोगों से कोरोना से लड़ने के लिए जो अपील की है वो वाकई में काबिले तारीफ है पियम ने कहा कि 5 एप्रल को सभी देशवासि अपने घर की सभी लाइटे बंद करके घर के दर्वाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर 9 मिनट के लिए मोमबत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाईल की फ्लेश लाइट जलाए चारों तरफ जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा तब प्रकाश के उस महाशक्ति का एहसास होगा कि हम सब एक ही मकसद से लड़ रहे हैं इस अंदकार में कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकाश के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल रभिवार को रात नौ बजे मैं आप सबके नौ मिनिट चाहता हूं द्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रभिवार को रात नौ बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नौ मिनिट के लिए मुम्बत्ति दिया टॉर्च या मोबाइल की फ्रेस्लाइट जलाएं पीम मूदी ने अपने वीडियो संदेश में एक बार फिर लोगों से लॉक्टाउन का सक्ति से पालन करने की अपील की पीम ने कहा कि इस लड़ाई में कोई भी अकेला नहीं है बलकि उसके साथ देश की 130 करोड की जनता है हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंधकार को चुनौती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परिचे कराना है देशवासियों को महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है देश के प्रधान मंतरी 13 दिन में 3 बार देशवासियों को संबोधित कर चुके है और PM ने अपने हर संबोधन में जनता से कोरोना के खिलाफ मजबूती से जंग लड़ने की गुजारिश की है इससे पहले जब 22 मार्च को लॉक्टाउं करना था तो PM ने लोगों से शंक, ताली और थाली बजा कर कोरोना वारियर्स को धन्यवाद देने की अपील की थी उनकी इस अपील पर देश की जनता का ऐसा समर्थन मिला कि दुनिया देखती रह गई इसके बाद एक बार फिर जब PM ने 21 दिनों के लॉक्टाउं के जरिये लोगों से होम कॉरेंटाइन होने की अपील की तो इस बार भी लोगों ने उनका साथ दिया आखिर ऐसा क्यूं हुआ कि PM को तीन बार देश की जनता को संबोधित करना पड़ा और क्यों हर बार लोगों से कोई ऐसी अपील की जिससे विरोधियों ने उन पर निशाना साथा तो हम आपको बता दे कि PM की इन अपील के पीछे देश को एक जूट रखना तो है ही वही इसके जरिये लोग खुद ही खुद की हिफाज़त कर सके दरसल इन अपील में नकरात्मक्ता को दूर करने के तमाम संदेश है ऐसा माना जाता है कि शंक घंटी बजाने से नेगेटिव एनरजी दूर होती है और इसलिए आरती के वक्त मंदिरों और घरों में लोग शंक और घंटी बजाते हैं वही पुराने जमाने में खुशी में लोग अपनी खुशी जाहिर करने के लिए थाली बजाते थे क्योंकि हर घर में शंक या घंटी नहीं होते थे और आज भी ऐसा हो सकता है तो थाली और ताली बजाकर कोरोना फाइटर्स का धनेवाद देना उनके होसले को बढ़ाना ज अफसात का कारण बंती है और इस वक्त लॉक्टाउन के चलते लोग घरों में बंद है तो जाहिर है कि कोरोना ने जो नेगटिव महौल देश और जंता में बनाया है उसे प्रकाश के जरिये ही दूर किया जा सकता है या हम ऐसा भी मान सकते हैं कि दिपावली पर जब हर तर से ललक पैदा हो वहीं इसका दूसरा कारण ये भी है कि जब नौ मिनट तक पूरे देश में लाइट बंद रहेगी तो हॉस्पिटल और जरूरी सेवाओं के लिए बिचली को सेव किया जा सकेगा जो जरूरी वक्त में बैक अप का काम करेगी तो पी-म की अपील के साथ ज लड़ने की ताकत दे और जीतने का विश्वास भी हमारे उत्साह और हमारे स्पिरिट से बढ़कर दुनिया में कोई ताकत नहीं होती दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत के जर्ये हासिल ना कर पाए और यही वज़े है कि विश्वस्वास संगठन यानि डब्यू एचो ने भी इस मुश्किल वक्त में पूरी दुनिया को भारत का अनुसरन करने की सलहा दी है जन्सत्य न्यूस के लिए सुनैना सेंग की रिपोर्ट